सावन में पढ़ने वाले सोमवार के दिन का खास महत्व होता है इस वर्ष सावन महा की शुरुवात 22 जुलाई 2024 से हो रही है और इसी दिन सावन का पहला सोमवार भी पढ़ेगा इस दिन वरत रखने और शिवजी का अभिशेक करने का विधान है सावन महीने में पढ़ने वाले सोमवार के दिन सुबद जल्दी उठकर सनाना दिकर साफ कपड़े पहन ले इसके बाद आप मंदिर जाकर या फिर घर पर ही भगवान शिव का पूजन कर सकते है शिवलिंग पर अभिशेक करने के लिए आपको जल, दूद, गंगा जल, शहद, दही और घी जैसी सामग्रियों की आवशक्ता होगी सावन में शिवलिंग पर अभिशेक करने से भगवान प्रसंग होते है शिव पूरान के अनुसार शिव ही स्वयम जल है शिव जी पर जल चड़ाने का महत्व समुद्र मंधन की कथा में मिलता है समुद्र मंधन से निकले अग्णी के समान, हलाहल विश का पान करने के बाद शिव जी का कंठ नीला पड़ गया था तब शीतलता और विश की उशनता को शांद करने के लिए सभी देवताओं ने उन्हें जल अर्पित किया इसी लिए शिव जी की हर पूजा में जल जरूर चड़ाया जाता है इसके बाद शिव लिंग पर बेल पत्र, धतूरा और भस्त जरूर चड़ाएं फिर धूप दीप जला कर भगवान की आहरती करें इस दिन व्रत जरूर रखें, आप सावन सोमवार का व्रत में फलाहार भी कर सकते हैं सावन में पढ़ने वाले सोमवार के दिन श्रद्धा पूर्वग, शिवलिंग का पूजन, अभिशेक करने और व्रत रखने से जीवन की समस्त पाधाय दूर होती है और घर परिवार में सुक सम्रद्धे रहती है